गुड इवनिंग छात्रों, मैं आपका व्यवसाय शिक्षक दीपक सिंह और आपको एक छोटा सा वीडियो सेकंड पेपर का। ये इसके अंदर करीब हमारे इसका नाम विद्युत एवं चुंबक है या विद्युत चुंबकीय का, विद्युत तथा चुंबकीय का सिद्धांत कहें तो विद्युत और चुंबक एक तरह से आ, इसके अंदर है आपका विद्युत और चुंबक, चुंबकत्व। तो इसमें चार चैप्टर कक्षा ग्यारह में है और चार चैप्टर कक्षा बारह में है, कुल आठ चैप्टर हैं। इस आठ चैप्टर को आपको हमने दो हज़ार अठारह से मैं इसको आपको देता ही आ रहा हूँ। कुछ वीडियोज़ उसमें अच्छे भी हैं और आप उसको देखें सुनें, और साथ में करंट का भी मैं इसको एक समराइज़ के रूप में लेना चाह रहा हूँ। और मैंने आप लोगों से बताया भी था कि आ, आप प्रश्न उत्तर किस तरह से लिखेंगे। कई हर वीडियो में मैं थोड़ा थोड़ा हिंट करता ही चलता हूँ। इसमें भी वही कि आप क्वेश्चन पेपर किस तरह से हल करेंगे, छमाही में आपने जैसे किया, हाशिया खींच के, हेडिंग, काला पेन, नंबर तो उसी हिसाब से मैंने आप लोगों को दिए हैं, वो अपना बोल्ड में भी हैं। लेकिन साथ ही साथ ये आपका एक बार और फर्स्ट पेपर तो हम लोग रिवाइज़ कर लिए हैं और किसी भी प्रश्न को छोड़ना नहीं है, ये आपको मैं बार-बार कहता हूँ और अभी भी कह रहा हूँ। और आप इसमें विद्युत और चुंबक हाई स्कूल से आप पढ़ते आ रहे हैं, जानते हैं क्या होता है विद्युत में। तो आइए विद्युत में देखते हैं, पहले चैप्टर में विद्युत में क्या है। तो विद्युत क्षेत्र तथा विभव है इसके अंदर। आपको अगर पेज ना दिखे तो आप स्क्रीनशॉट लेने की कोशिश करें और बाकी हम इसमें हमारी आवाज़ को आप सिर्फ सुनें तो वो काफ़ी है। और थेल्स का नाम करीब 2600 वर्ष पूर्व अंबर नामक एक पदार्थ से, और ये आपका रेशम या बिल्ली खाल से जब उसे रगड़ते हैं तो उसके अंदर एक गुण आ जाता है कि वो कोई भी पदार्थ को आप कागज़ में करके देखते होंगे कंघी से, तो थेल्स नामक वैज्ञानिक ने इसको 2600 पूर्व देखा था। तो ये आवेश उस पदार्थ के अंदर आ जाने का जो खींचने लगता है पदार्थ अपनी ओर, तो इसी को हम आवेशित विद्युत में पदार्थ को हम कह देते हैं कि पदार्थ जो है आवेशित हो गया है। जैसे कंघी को आप बाल में रगड़ के कागज़ उठाते हैं। तो इसी में धन तथा ऋण दो तरह के आवेश होते हैं। एक तो मतलब जो आपस में खींचते हैं तो निश्चित रूप से धन एक होगा और दूसरा ऋण होगा। तो धन आवेश को, इन आवेशों का खोज बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया। धन आवेश तथा ऋण आवेश, अगर ये एक दो धन धन को धकेलेगा मतलब प्रतिकर्षित करेगा, पास नहीं आने देगा, और लेकिन ऋण धन रहेगा तो वो एक दूसरे को आकर्षित करेगा। इसमें फिर इलेक्ट्रॉन के सिद्धांत की क्या है आपसे पूछता है दो नंबर का क्वेश्चन। देखिए इसमें पाँच लाइन दस लाइन लिखिए, दो नंबर लीजिए। तो इलेक्ट्रॉन का सिद्धांत हम लोग पेपर थ्री में भी पढ़ेंगे कि इलेक्ट्रॉन के जो है एक परमाणु होता है, परमाणु छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है और इसके अंदर एक नाभिक होता है जिसे हम नाभिक कहते हैं और इसमें प्रोटॉन न्यूट्रॉन से ये मिलकर बना रहता है, प्रोटॉन न्यूट्रॉन से मिलके। और इसके अंदर इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉनों की संख्या बराबर होती है और इन पर ये प्रोटॉन पे धन आवेश, इलेक्ट्रॉन पर ऋण आवेश होता है और न्यूट्रॉन पर उदासीन होता है, इस पर कोई आवेश नहीं होता। और इस तरह से चित्र आपको मैं आगे परमाणु संरचना तीसरे पेपर में आएगा तो हम लोग इसको और अच्छे से पढ़ेंगे। लेकिन सेकंड पेपर और थर्ड पेपर क्वेश्चन लगभग कॉमन होते हैं, इसलिए यहाँ पर देखिए एक चीज़ और, आवेश, एक आवेश आपने देखा होगा हाई स्कूल में भी, इसका एक आवेश का मान कूलाम में होता है तो एक दशमलव छः गुणे दस घाते माइनस उन्नीस कूलाम, ये आवेश का मान है। तो एक नंबर दो नंबर में आपसे पूछा सकता है। आवेश का संरक्षण क्या है, तो आवेश का संरक्षण मतलब एक लाइन में उत्तर दे दीजिए, ना आवेश उत्पन्न किया जा सकता है ना ही नष्ट किया जा सकता है, यही आवेश संरक्षण का नियम है। कूलाम का क्या है, तो कूलाम का नियम किसे कहेंगे, तो धारा बराबर जानते हैं आवेश बटा समय, या Q बराबर I T, आवेश बराबर धारा गुणे समय। तो ये एक कूलाम की परिभाषा आप इस तरह से भी दे सकते हैं, वैद्युत धारा बराबर आवेश बटा समय, या आवेश की दर को धारा कहते हैं, या आप इधर ले आइए तो आवेश मतलब धारा, एक सेकंड में बहने वाली धारा को आप आवेश कह सकते हैं, एक एम्पियर कह सकते हैं। आगे बढ़ें अगर हम तो मूल आवेश को भी मैंने आपको बताया था कि मूल आवेश के हैं, इलेक्ट्रॉन को मूल आवेश माइनस ई या और प्रोटॉन का प्लस, अल्फा का देखिए प्लस होता है, हमेशा याद रखिएगा टू ई, और एक मूल आवेश पर एक सेकंड में लगभग तीन गुणे दस घाते अट्ठारह मूल आवेश इलेक्ट्रॉन एक सिरे में प्रवेश करते हैं तो इतने ही दूसरे सिरे से निकल भी जाते हैं अगर कोई बल्ब आप जला रहे हैं तो। कूलाम का नियम वही है कि अगर दो आवेश जो प्लस माइनस हों या जैसे माइनस प्लस हों तो उन इनके बीच में लगने वाला जो बल है इसको कूलाम साहब ने बताया, कूलाम का नियम। और ये बताया इन्होंने कि ये जो लगने वाला बल है ये उन दोनों आवेशों के गुणन के समानुपाती होगा और उनके बीच की दूरी के वर्ग के होगा। ये आप जैसा लिखा है देख रहे हैं। और इसके बाद यही इसके अंदर नियतांक लगाया जो नौ गुणे दस घाते नौ, तो क्यू वन बटा क्यू टू बटा आर स्क्वायर न्यूटन, बल का मात्रक न्यूटन है, तो यही कूलाम का नियम हुआ। और उसके बाद इसमें और अगर हम आगे बढ़ें तो परावैद्युत क्या होता है। परावैद्युत देखिए जिसमें विद्युत का प्रवाह ना हो उसे आप परावैद्युत कह लीजिए, जैसे कि रबर, प्लास्टिक आदि। तो ये हो गए। अब आते हैं वैद्युत क्षेत्र को। तो विद्युत क्षेत्र भी आप देखिए, कोई भी विद्युत होगा तो उसका अपना एक क्षेत्र होगा। और जैसे कि आप प्लस रखें तो इसके अगल बगल एक जो आ, आप बल का अनुभव करें तो वही उसका क्षेत्र कहलाएगा, वैद्युत बल क्षेत्र कहलाएगा। और इसे आप इस तरह से देखें, प्लस का ऐसे, माइनस का ऐसे, खींचने वाला रखेगा, प्लस वाला ऐसे, तो इस तरह से दिखाया गया। और साथ ही में हमेशा वैद्युत बल रेखाएँ जो निकलेंगी वो धन से, आप देखें इधर ध्यान से, तो धन से ऋण की तरफ हमेशा दिखाएंगे और ये एक दूसरे को काटती नहीं है। ये इनकी विशेषताएं होती हैं वैद्युत बल रेखाएं की। तो बल रेखाएं हमेशा किधर से निकलती हैं, पॉजिटिव से निगेटिव तरफ जाती हैं और ये एक दूसरे को काटती नहीं है। ये इनकी विशेषता होती है, इसे हम वैद्युत बल रेखाएं कहते हैं। और उसके बाद यहाँ देखिए वैद्युत बल रेखाओं के गुण भी इस तरह से पूछ दिया है आपको, तो आपका ये धन से ऋण जाएगा, एक दूसरे को काटता नहीं है। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता अगर आप कहें तो इस तरह से कि जो बल है, बल बटा एक कूलाम आवेश, बल बटा एक कूलाम आवेश को हम वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहेंगे। सीधे सीधे एक लाइन में आप इसे कह सकते हैं कि एकांक आवेश पर लगने वाला बल जो होता है उस क्षेत्र की तीव्रता कहा जाता है। और तीव्रता का मात्रक वही न्यूटन बटा कूलाम। उसके बाद अगर हम इस चैप्टर में और आगे बढ़ें तो इसके अंदर जो खास चीज़ें मैंने आपको वीडियोस में दे ही रखे हैं, लेकिन कुछ इम्पोर्टेंट करने के लिए मैंने इसको उठाया तो लगभग इस ये चैप्टर में कोई ऐसी खास चीज़ नहीं आती है। आ, लेकिन एक एक दो दो नंबर के सवाल ज़रूर पूछे जाएंगे। एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा का मात्रक है ईवी, और जो है न्यूटन पर कूलाम वैद्युत क्षेत्र का तीव्रता का मात्रक होता है न्यूटन पर कूलाम, ये होता है। ये सब चीज़ें आप इस तरह के क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे निश्चित रूप से। और इसका अगला विद्युत में ही सरल परिपथ है, फिर हम लोग देख लेंगे। सरल परिपथ को मैंने बताया भी है कई वीडियोस में, आप उसको भी देख लीजिए। वैद्युत सेल है इसमें, तो सेल की जानकारी इसमें मिलेगी आपको। और मैं यही वीडियो ख़त्म करना चाहता हूँ, इसको ज़्यादा लंबा ना करते हुए। और ये भी कक्षा ग्यारह से ले रहा था, धीरे धीरे अभी तरंग ले ख़त्म कर चुके हैं, विद्युत में हैं, फिर तीसरे चौथे पाँचवें पेपर में हम लोग लगभग एक बार हो ही चुका है, दो बार हो चुका है, सत्तर परसेंट ही कोर्स मैं आपको बता रहा हूँ। और आप इसको एक रिवाइज़ करते हुए बस सुनते हुए अगर चलें अगर दिमाग में, तो किसी पेपर को छोड़ना नहीं है। हर पेपर में क्या चीज़ है उसको थोड़ा सा वीडियो को सुने ज़रूर। मेनी मेनी thanks छात्रों, और जब कॉलेज खुलेगा तो निश्चित रूप से, अभी तो फ़िलहाल तीस तक बंद है, तो हम लोग इसी से अपना काम चलाते हैं, बाद में इसी चीज़ को रिवाइज़ कर लेंगे। वैसे टेलीफोनिक तो आप बात हो ही जाती है हम लोग की सबके, जिसको भी कमेंट में जो भी कन्फ्यूज़न हो वो कमेंट में भी दे सकता है, डायरेक्ट फ़ोन भी कर सकता है। फ़ोन से ही ज़्यादा लड़के अपनी समस्या पूछ लेते हैं। मैं सबकी समस्या हल करने की पूरी कोशिश करता हूँ। और बाकी आपका क्षमा ही अच्छा रहा और नेक्स्ट स्कूल खुलने पर। Many many thanks again.